ये hello everyone, this is Ravi Chandra UPSC CSE welcoming all on Samarthya IAS and Judiciary. देखिए after a long time I am coming back to my channel, जहां पे बहुत सारी चीज़ें बात करने वाले हैं हम सब, ठीक है। लॉ ऑप्शनल से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होंगी, लॉ से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उसके बारे में बात करेंगे। थोड़ा इधर बिजी था अपने पर्सनल अफेयर्स में काफ़ी ज़्यादा। सो आफ्टर अ लॉन्ग टाइम अपन स्टार्ट करेंगे एक प्रोसीजर में, एक डिटेल्ड मैकेनिज्म के साथ, एक अच्छे से एकदम you know साधारणता जिसको बोलते हैं ना, तरीके से, ठीक है। सो, आज से मैं स्टार्ट करने वाला हूँ ADR, the concept of ADR, that is Alternative Dispute Resolution Mechanism. What exactly is the ADR? What is the concept of ADR? Uh, what exactly uh, whenever we are saying ADR, what does it mean, you know? So at the same time, after ADR, we will be dealing with taxation law, environmental laws, professional ethics, at the same time uh, banking and insurance laws. So these are the couple of important topics that are in list, you know, that I will be taking uh, uh, very soon. So आज से जब मैं आपको ADR पढ़ा रहा हूँ, ADR का मतलब क्या होता है हिंदी में आपको दिख रहा होगा, मध्यस्थता और सुलह and arbitration, you know, mediation और conciliation. Whenever we go inside ADR, ADR is a very important topic. Whoever is watching the, this video, I personally um, you know requesting everybody to please listen the you know terms very carefully. चीज़ों को समझिए। Whether you are a law optional student of UPSC CSE, whether you are a you know judiciary student और एडवोकेसी में अगर आप हो तब भी ADR is one of the most important topic, because क्योंकि जब आप एज ए लॉ स्टूडेंट होते हो ना, जब आप लॉ ऑप्शनल की बात करते हो, लॉ को एज अ करियर आप चूज करते हो, बहुत जल्दी मैं इसके ऊपर एक बात करने वाला हूँ, सीनियर एडवोकेट से भी आप लोगों के साथ एक सेशन करने वाला हूँ मैं बहुत जल्द। ADR बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, आपको पता होना ही चाहिए what are the alternatives that you have. Let's say अगर अभी इंडिया, जैसे इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच चल रहा है और नाइट वॉचमैन की अगर जरूरत है, तो रविचंद्रन अश्विन अगर खेलने नहीं आ रहा है तो उसके जगह किसी और को भेजने के लिए अल्टरनेटिव्स हैं कि नहीं आपके पास। उस अल्टरनेटिव्स के लिए कैप्टन के लिए कितना इंपॉर्टेंस रखता है, आप इस चीज़ को समझ सकते हो। उसी के बारे में बात करेंगे अपने ADR में, ठीक है। So let's start the topic. This is Samarth IAS and Judiciary, जहां पे आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी लॉ से रिलेटेड। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक बहुत जल्द पढ़ाने वाला हूं मैं आप सबको, it's a very important topic. So there will be at least ten और twelve parts of you know ADR, जहां पे अपन बात करेंगे बहुत आराम आराम से, नो चालीस मिनट की वीडियोस नहीं बनाऊंगा मैं, आप लोग परेशान हो जाते हो, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को बताइए that there is a person on YouTube that is sharing a lot of things about the law. तो प्लीज़ आप लोगों का सपोर्ट बना रहेगा तो बहुत अच्छा लगता है मेरे को भी पढ़ाने में, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं ADR को। जस्ट जब मैं बार बार आपसे ADR बोल रहा हूँ ना, अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, इसका मतलब क्या होता है, what does it you know actually mean, जब भी मैं कह रहा हूँ। देखिए, जब आप कोर्ट में जाते हो, whenever there is a case, whenever you file a case, you reach to the premises of the court, आप कोर्ट पहुंचते हो, कोर्ट के you know दहलीज पे पहुंचते हो आप, बहुत अगर हिंदी में बोलूं मैं तो, but what is the exact procedure there? बहुत सारे लोगों को उसका प्रोसीजर और मैकेनिज्म पता ही नहीं होता। It's a very very detailed, very very complex procedure whenever you you reach to the circumference of the court, and who knows it better than us.
जो एडवोकेट्स उनको अच्छे से पता है तो होता है ये चीज। सो, उसी चीज को सोल्व करने के लिए कि इतना कॉम्प्लेक्सिटी ना हो, यू नो, और द कंट्री लाइक इंडिया जहां पे लिटरेसी रेट अभी भी बहुत ज्यादा नहीं है, अराउंड 70% लिटरेसी रेट इंडिया में, उसके बाद अगर कॉम्प्लेक्सिटी इतना कम, बहुत ही ज्यादा जो प्रोसीजर होगा कोर्ट का वो कॉम्प्लेक्स होगा, तो how you know it will be possible for every person और every you know person from any grassroot level जो इस चीज को समझ पाएगा। तो ADR का कॉन्सेप्ट वहीं से आया, Alternative Dispute Resolution Mechanism की आपका जो डिस्प्यूट है, बात को समझिए आप, लाइन को देखो, dispute, there is a dispute, there is a dispute और there can be a dispute, there is a chance कि डिस्प्यूट अराइज हो सकता है। तो उसको कैसे अल्टरनेटिव तरीके से जो मैकेनिज्म है रिजोल्यूशन का उसको अपन कर सकते हैं। ये अल्टरनेटिव का मतलब क्या हुआ, मैं बार बार वही कह रहा हूं कि जो कोर्ट का प्रोसीजर है that's a very very formal procedure, that's a very formal procedure, वो लिखा हुआ है, that is a well laid down procedure of the courts, whether high court, supreme court और लोअर JUDICIARY की हम बात करें। But whenever we talk about alternatives of that, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है कि 3 करोड़ से ज्यादा केसेस जो इंडिया में पेंडिंग हैं उसमें आपका, आपका जो एक नॉर्मल सा केस है कोई भी, वो जाकर एक जगह पोजीशन वो ले पाएगा और उसको जल्दी से जल्दी यू नो रिजोल्यूशन हो जाएगा, उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा आपको, जजमेंट आ जाएगा आपको। It's a very very you know important things to know कितना आसान नहीं है कोर्ट में जाकर आप उस चीज को जाकर तुरंत ही जजमेंट आ जाएगा आपके फेवर में या आपके अगेंस्ट में। तो इसी के अल्टरनेटिव्स में कुछ बातें करी गई थी, उसी को बोलते हैं Alternative Dispute Resolution Mechanism, कि किस तरीके से डिस्प्यूट्स को दूसरे और एंगल से हम क्या कर सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं। अरे बात को समझ रहे हो आप, are you getting the point? तो क्या होता है ADR, इसके बारे में बात करेंगे, ओरिजिन की बात करेंगे, इवोल्यूशन की बात करेंगे, आखिरकार ADR कैसे जनरेट हुआ, कैसे इतना बड़ा बन गया आज, प्रेजेंट स्टेटस क्या है, what is the importance of ADR, the need and the leading cases. Most probably मैं लीडिंग केसेस के अलग से वीडियो बना दूंगा आप सबके लिए, बहुत सारे रिक्वेस्ट करे आप लोगों ने लास्ट टाइम, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो ADR जब मैं कह रहा हूं तो bill ADR is a very important concept that I am saying. When we talk about it, it is something that gives you a kind of formal approach, formal approach to what? Solve the problems before reaching to the premises of the court or something the circumference of the court, because as the procedure of the court, court is so complicated, it gives you a chance to solve the problems in a very formalized manner or informalized manner, just away from the procedure of courts in India. This is something that is, you know, uh, ये मेरा डेफिनेशन है अगर ADR की मैं बात करूं तो। तो ADR का यही मतलब होता है कि जो कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर है ना कोर्ट के, उससे बचकर आप क्या कर रहे हो, you are trying to solve the disputes that is arisen और that can be, that is chance कि वो अराइज हो सकता है डिस्प्यूट को। अब बताओ कैसे होगा, देखो एक चीज समझना, अभी एक बहुत अच्छा एग्जांपल देने वाला, इस चीज को हमेशा याद रखना, ADR का सारा कुछ इसी लाइन में डिपेंड करने वाला। अभी एक मिनट के अंदर जो मैं बोलने वाला हूँ, शादियां जानते हो ना आप लोग, there is a you know concept of arrange marriage in India and there is a love marriage indeed and love cum arrange is indeed, there is a third one. तो मैं जब अरेंज मैरिज की बात कर रहा हूं, देयर इज अ चांस कि देयर इज अ पर्सन जो मेडिएट करेगा, जो मेडिएट करेगा दो रिश्ते, एक मतलब दो लोगों के रिश्ते को एक जगह लाने के लिए मेडिएट कर सकता है। So there is a what, mediator. हमारे बिहार में उसको कुछ और बोलते हैं, आप लोग नहीं समझोगे, रिलेटेड भी। मेडिएटर वो मेडिएट करेगा किस चीज का, एक रिश्ते, एक उस लड़के लड़के वालों को जानता है, लड़की वालों को जानता है, दोनों को मिलाने का ट्राई करेगा। क्या वहां पे कोई डिस्प्यूट है? क्या कोई डिस्प्यूट है? नहीं, देयर इज नो डिस्प्यूट। पर अगर डिस्प्यूट होगा तो सबसे पहले इसी को पकड़ा भी जाता है, यू नो सरकेजम करूं मैं तो। तो मैं कह रहा हूं कि मीडिएटर का क्या काम होगा, दो लोग जिनको वो जानता है उसको आपस में मिलाना। ये अरेंज मैरिज का कॉन्सेप्ट यही है कि वहां पे डिस्प्यूट नहीं है तो उसको एक जगह क्या कर रहा है, मिला रहा है। वो अपनी मर्जी से उसको इच्छा कर रहा है कि नहीं यार इनकी शादी हो जानी चाहिए, तो वो क्या कर रहा है, मेडिएट कर रहा है। There is a conciliation indeed, एक अलग टर्म होता है Conciliation, कि वहां पे डिस्प्यूट हो चुका है और आपको हम दोनों ने मिलकर अपॉइंट करा है। जैसे अरेंज मैरिज हो गई, शादियां हो गई, इन्होंने करा, इनको बहुत मजा आया कि इनकी शादी, इन्होंने शादी करवा दी दो लोगों की। पर after couple of years if there is a dispute that is arising, both the persons, both the families इनको कांटेक्ट करेगी और कहेगी कि आपने मेडिएट करा था, it's time to resolve the dispute as well. तो ये चीज होता है Conciliation, कि डिस्प्यूट अराइज हो चुका है, now we are appointing you as a conciliator to solve the disputes that have arisen. अरे बात को समझ रहे हो? तो अब इसी चीज को कोर्ट में लेकर जाओगे तो वहां फिर वो सीआरपीसी में मेंटेनेंस एक्ट है, मेंटेनेंस वगैरह की बात करेंगे, डिवोर्स वगैरह की हम बात करें हिंदू मैरिज एक्ट में, वो सब बातें नहीं कर रहे। कॉन्सिलेटर का क्या काम होगा? सुलह कराना, मध्यस्थता और सुलह में ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको याद रखिएगा आप लोग कि मीडिएटर क्या करता है, जोड़ रहा है, trying to bring a bridge, और कॉन्सिलेटर उस ब्रिज में कोई गैप आ गया, कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो गया, तो उसको उस प्लग, उस उस गैप को प्लग करने का ट्राई कर रहा है। ये ADR का इंपॉर्टेंट टर्म है, अपने दिमाग में हमेशा याद रखिएगा कि ये कोर्ट ना जा करके इसी मीडिएटर को पकड़ेंगे और इनसे बात करवाकर क्या करेंगे, सॉल्यूशन निकलवाएंगे। ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं, मिनी ट्रायल्स। ट्रायल ही हो गया ना एक तरीके से। वो आएंगे, मीडिएटर बात करेंगे लड़के लड़के वाले से, लड़के से क्या प्रॉब्लम हुआ, क्यों तुम यार इस तरह की काम कर रहे हो, फिर लड़की से वो बात करेंगे। So there is a mini trial you know indeed. So this is the most important example that I am giving you whenever you are talking about ADR. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तो इंडिपेंडेंट डिसीजंस लेने का मौका होता है इसमें, आपके पास अथॉरिटी है कि आप इंडिपेंडेंट डिसीजंस ले सकते हैं। ठीक है, to have a mandate to hold its own solution, आप अपना सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। कोर्ट में देखो क्या होगा, जज साहब के सामने बातें प्रेजेंट करोगे, आईपीसी के केसेस देखेंगे तो आईपीसी में अगर जो धाराएं लगी है उसके बाद जो सजा प्रावधान है वो दे देंगे आपको। वो अपना कुछ में माइंडसेट नहीं लगाते, वो अपना वो कुछ दिमाग नहीं लगा सकते।
There is a very minute space कि वो अपना कोई प्रेजेंट जो है वो माइंड उसमें लगाएंगे, अप्लाई करेंगे। बट इसमें क्या होता है कि आप ये कह सकते हो कि ठीक है तुम दोनों में डिस्प्यूट्स हो रहे हैं, प्रॉब्लम्स हो रहा है, तो दो साल के लिए एक साल के लिए अलग रह लो, फिर उसके बाद साथ रह लेना। पर ऐसा कोर्ट में नहीं होगा। डिवोर्स दे सकते हैं वो आपको, Judicial सेपरेशन दे सकते हैं आपको। अरे बात को बूझ रहे हो आप सब, समझे कि नहीं समझे? So this is something that's very important to know that there is a chance to have a what own solution. आपका अपना एक सॉल्यूशन हो सकता है, may be binding not binding, binding भी हो सकता है नहीं भी हो सकता। Appropriate dispute Resolution Mechanism, एक एक एनवी रमन्ना जो आपके you know इनके पहले जो एक जज चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, उन्होंने बड़ा अच्छा सेमिनार में कहा था कि appropriate dispute Resolution Mechanism कहना मुझे लगता है ज्यादा अच्छा होगा ADR को। क्यों? Because this is something that is the need of the hour. आज के समाज की ना ये सच्चाई है कि जितने कोर्ट में पेंडिंग केसेज है ना, वो पॉसिबल नहीं है that every person from every nook and corner of the society of the country जो जाकर कोर्ट में केस करे और उसको सोल्यूशन मिल जाए उसका। So there is a chance कि अप्रोप्रिएट डिस्प्यूट Resolution Mechanism के रास्ते जा करके आपको सोल्यूशन मिल सकता है। कोऑपरेटिव होता है, लेस कॉम्पिटिटिव होता है, बिल्कुल कंपटीशन बहुत ज्यादा तो है नहीं इसमें भी। देयर इज अ कॉन्सेप्ट कि आप आ, कुछ कुछ लेवल पे भी अप्लाई करके कुछ ऐसा टेम्पररी, जैसे न्याय पंचायत हो गया, ग्राम पंचायत में भी इस तरह की बातें होती है ना। उसके अलावा फिर अगर लोक अदालत की बात करें तो होता है वहां पे टैक्स वगैरह के अगर आपको हो जाए कई बार तो मीडिएट करके चीजों को क्या कर दिया, सोल्यूशन निकाल दिया जाता है। पर ये फॉर्मलाइज्ड मैनर में भी हो सकता है, इनफॉर्मलाइज्ड मैनर में भी हो सकता है। जैसे लोक अदालत is a formalised manner, और कई बार जब लड़ाइयां होगी तो पुलिस वाले आपसे कहेंगे कि आपस में सुलह कर लो, that is informalised manner, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट एंड रैशनैलिटी अगर हम बात करें, you know what is the what was the objective and rationality of the ADR, तो एफिशिएंसी और इफेक्टिविटी को ब्रिंग आउट करना is what the objective and rationality of the ADR। अरे बात को समझ रहे हो आप सब? ऑब्जेक्टिविटी में क्या है कि यार एफिशिएंसी तभी तो ला पाएंगे कि नहीं, इतना तेजी से नहीं, धीरे धीरे कर लेते हैं चीजों को, पर फास्ट फास्ट करेंगे ताकि जो एफिशिएंसी इफेक्टिविटी दोनों मेंटेन रहे, इतना डिले ना हो केसेस में, अंडर ट्रायल्स इतना ज्यादा ना हो। Community engagement, it's very important thing, community engage करती है, फैमिली वाले भी इंगेज करेंगे। जैसे वही लड़के की अगर हम बात करें तो दोनों के फैमिली मेंबर्स भी बैठेंगे, बात करेंगे। कोर्ट में पर ऐसा नहीं होता है कि अपने मन से सर हमारी बात भी सुन लीजिए, नहीं, विटनेस अगर हो तो आपको बुलाया जाएगा, अदरवाइज नहीं। ये सारी चीजें होती है। तो community engagement is one of the most important thing about ADR। Access to justice to all, I am saying again and again, marginalised sections of the society जो हमारे यहाँ जो पुअर एंड डाउन ट्रोडन है, they don't know the exact procedure of the court. उनको उनको बस कह दो ना कि पुलिस आपके दरवाजे पे आ रही है, उनकी तो हालत खराब हो जाएगी। सो, ये चीज होती है एक्सेस टू जो you know justice to all. भले ही ये चीजें अवेलेबल हो, बड़े लेवल पे नहीं हो, but still the government is trying a lot you know in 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 this regard. तो ये कह रहा हूँ ADR का जो एक्सेस है जस्टिस का वो सबके पास होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये ADR की ऑब्जेक्टिव और रैशनैलिटी थी। ऑब्जेक्टिव रैशनैलिटी समझते हो ना, पीछे का माइंडसेट क्या था, क्यों लाया गया था, ठीक है। रीचनेस आपको पता है, every nook and corner of the society. Court congestion, court में जो कंजेशन है उसको क्या करना है, डाउन करना है।
चलिए आगे चलते हैं। अब मैं एक कुछ कीवर्ड दे रहा हूं आपको, इसको दिमाग में रखिएगा। देखिए एक प्रोसीजर होता है ADR में, negotiation, mediation, conciliation, arbitration. To have a mediator in arrange marriage to settle and dispute, nature of ADR. मैंने क्या बोला, Negotiations करेंगे। क्या आप अपने बेटे की शादी करना चाहते हैं, क्या आप अपनी बेटी की शादी करना चाहते हैं, ये नेगोशिएशन हुआ, एक मीडिएटर ने नेगोशिएट करा। देखिए मीडिएटर जो होते हैं ना वो थोड़ा सा कई लोग पैसे भी लेकर करते हैं, कुछ लोग समाज सेवा में करते हैं। तो उन्होंने नेगोशिएट करा, दोनों बच्चों के प्रति उन्होंने क्या करा, नेगोशिएट करा। अब उन्होंने मीडिएट भी करा। फिर negotiation is the starting, is the base line, you know, it's the base line. It क्या बोलते हैं इसको, असेंडिंग ऑर्डर में लिखा हुआ है मैंने टर्म, ठीक है, ऐसे ऐसे कर लो अगर इसको, ठीक है। इट्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, आप लोगों को लग रहा है मजाक होगा, it's very important thing. Negotiation करा, अब आपने मीडिएट करा, तो Mediation तक कोई डिस्प्यूट अराइज नहीं हुआ है और ना ही कोई चांस है कि डिस्प्यूट अराइज होगा। बस वहां पे हाँ एक साथ ब्रिंग आउट करना, एक ब्रिज बनाने का आप ट्राई क्या करो, ट्राई करो। Conciliation is something that comes into being when there is a dispute, when there is a dispute established, established dispute होगा तभी Conciliation का रोल होगा, एंड उसके बाद आर्बिट्रेशन होगा। Arbitration is the final stage जहां पर आप क्या करते हो, सोल्यूशन निकालते हो, ठीक है ना। मेरी बात को समझे आप सब, ठीक, आगे चलते हैं। नहीं समझ रहे हो तो बताना आप, नहीं तो आर्बिट्रेशन क्या होता है? देखिए मैंने मीडिएटर Mediation के बारे में आपको बता दिया, Mediation क्या होता है, Negotiations क्या होता है। सो Mediation में क्या आपको लगता है कि डिस्प्यूट अराइज होगा? नहीं होगा, वहां पे डिस्प्यूट के चांसेस नहीं है। क्या वो कोई आ, सामने वाले दो लोग मिलकर उसको अपॉइंट कर रहे हैं? नहीं, ऐसा नहीं होता है। हो भी सकता है, मैं नहीं कह रहा कि नहीं हो सकता, पर मोस्ट ऑफ द चांसेस में क्या होता है कि जो मीडिएटर्स होते हैं उनको दोनों पार्टीज या तीनों चारों पार्टीज जो भी हैं इन्वॉल्व पार्टीज, वो अपॉइंट एज अ मीडिएटर नहीं करते हैं, वो खुद मीडिएट करते हैं। पर कॉन्सिलिएटर में अपॉइंट करते हैं कि सर आप हमारे प्रॉब्लम्स को क्या करो, सॉल्यूशन निकालो। So gram panchayat is what a conciliator. पर ग्राम पंचायत से पहले अगर एक पंच आपके घर पे आके कह रहे हैं कि लाओ आ, मैं तुम दोनों के मसले को सोल्व कर देता हूं, तो he is actually voluntarily taking that you know decision कि मैं तुम लोगों के प्रॉब्लम्स को सोल्व कर देता हूं। पर यही चीज जब ग्राम पंचायत में चली जाएगी तो वो कॉन्सिलिएटर हो जाएंगे। समझ रहे हो मेरी बात? तो आर्बिट्रेशन क्या होगा, final stage, it's a quasi judicial in nature, semi judicial जिसको बोलते हैं। Judiciary भी, भी मतलब ये Judicial भी हो सकता है, नॉन Judiciary भी एक तरीके से हो सकता है, फॉर्मलाइज भी हो सकता है, नॉन यू नो इनफॉर्मलाइज भी हो सकता है। Prior agreement is required to have arbitrator. मैं बार बार कह रहा हूं एग्रीमेंट आप दोनों के बीच में बहुत इंपॉर्टेंट है। Arbitrator is the final stage ना, Conciliation के बाद। चलिए मैं Conciliation पहले बात कर लेता हूं, उसके बाद आर्बिट्रेशन के बाद। Conciliation क्या होगा, non judicial in nature, non judicial in nature हो सकता है ना, जुडिशियली भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि Judicial नहीं, पर यहाँ पे Conciliation मतलब ये थोड़ी ना हो रहा है कि वहीं पे सोल्यूशन दे दोगे आप, नहीं, सोल्यूशन तो आप आर्बिट्रेशन में दे रहे हो ना, Conciliation में तो बातों को स्टार्ट कर रहे हो, प्रॉब्लम्स को समझ रहे हो, बूझ रहे हो, प्रॉब्लम्स को सुन रहे हो। तो Conciliation is that stage जहां पे Judiciary का इन्वॉल्वमेंट नहीं हुआ अभी तक, ना ही Judicial रोल का इन्वॉल्वमेंट हुआ है। पर आर्बिट्रेशन में जैसे ही आप जजमेंट सुना रहे हो, अवार्ड पास कर रहे हो, that will be judiciary nature, that is what the quasi judicial बोलते हैं उसको, आर्बिट्रेशन को, उस स्टेज को। पर Conciliation स्टेज को Judicial स्टेज नहीं बोलते।
No prior agreement is required for conciliation and disputes have already arisen. Dispute तो अराइज होगा ही होगा, तभी तो Conciliation होगा। और प्रायर एग्रीमेंट की भी जरूरत नहीं कि आप दोनों एग्रीमेंट करके ही उसको अपॉइंट कर रहे हो, या वो सामने वाला से you know आप उसको भी एग्रीमेंट करा रखा है आपने, नहीं। कई बार मेडिएटर को इसीलिए रख दिया जाता है वहां पे, एक एक ऑलरेडी होता है ना माइंडसेट में है कि नहीं आप ही मेडिएट करोगे, कॉन्सिलिएट करोगे, कोई प्रॉब्लम होता है बाद में तो। पर आर्बिट्रेशन इज that stage जहां पे एग्रीमेंट तो हो रखा है आप लोगों में कि नहीं, अब जो सॉल्यूशन होगा, जो अवार्ड आएगा वो उसको एक्सेप्टेबल करना पड़ेगा आप लोगों को, may be binding not binding. Conciliator assist the parties to reach agreement, settlement, एक सेटलमेंट तक पहुंचने में क्या करता है, हेल्प करता है conciliator. Conciliator shall authenticate settlement agreement, authenticate कर सकता है उसको कि नहीं आप लोगों ने जो एग्रीमेंट लिखा है उस पर चलिए मैं साइन कर देता हूं। वो स्टेज कौन सा हो जाएगा फिर, आर्बिट्रेटर का स्टेज हो जाएगा। यूनिलैटरल एंड ऑफ प्रोसीडिंग्स, कोई चाहे तो खत्म कर सकता है कि नहीं मैं आपके इस तरह के अप्रोच से अग्री नहीं करता। मान लो लड़की वाले कहें कि नहीं सर आप तो बायस्ड हो, लड़के वाले की तरफ से ज्यादा बात कर रहे हो वाइस वर्सा, तो मैं मैं इसको फाइल करूंगा, कोर्ट में केस करूंगा, या किसी और कॉन्सिलेटर की बात करेंगे आप नहीं, हो सकता है ना ऐसे। Conciliator assist the parties to reach settlement, वही सेम लाइन। अगर उसके अलावा मैं बात करूं आर्बिट्रेटर की, तो आर्बिट्रेशन में क्या होता है, इट्स अ स्टेज जहां पे क्वाजी Judicial, मैंने बोला क्वाजी Judicial स्टेज हो जाएगा। और प्रायर एग्रीमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप लोग डिसीजन को तभी सुनोगे ना जब आप लोग कह रहे हो कि ठीक है हम सुनने के लिए तैयार हैं। पर कॉन्सिलेटर में थोड़ी ना होता है, कॉन्सिलेटर में तो कह दे कि ठीक है आप बातों को समझिए बुझिए, ट्राई करिए कि क्या प्रॉब्लम है भैया, क्या दिक्कतें हैं दोनों बच्चों के, बात करके देखो। अब मैं अगली बार जब आऊंगा ना आपको मैं बताऊंगा कौन कौन से टॉपिक्स ADR में डील होते हैं, जैसे टैक्सेशन का होता है, लोक अदालत में कई सारी चीजें आती है, बहुत सारी चीजें जो आपको you know कुछ पैसे वगैरह का हो गया, कुछ कंज्यूमर डिस्प्यूट्स होता हो जाते हैं छोटे मोटे, उसकी बात करेंगे, कुछ बड़े बड़े डिस्प्यूट्स भी ADR में आ सकते हैं। एक सिंगापुर कन्वेंशन होता है, यूपीएससी ऑप्शनल वाले जानते होंगे, यूपीएससी ऑप्शनल भी नहीं, यूपीएससी स्टूडेंट जानते होंगे Singapore convention. There is a India में आर्बिट्रेशन काउंसिल भी है, इंडिया इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन काउंसिल जो है हैदराबाद में, दिल्ली में भी है एक, रीजनल काउंसिल्स भी हैं कई सारे। तो इन सब के ऊपर क्या होता है, इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स मान लो कोई कंपनी का हो गया, कोई डिस्प्यूट हो गया, तो उसके बारे में बातचीत कहाँ होती है, ADR में ही होती है, ADR के थ्रू ही होती है। तो उसके बारे में बात करूंगा नेक्स्ट वीडियो में आपसे, ठीक है। अभी देखो, disputes may have arisen और ऑलरेडी have been arisen. Arbitration में क्या हो रहा है, डिस्प्यूट अराइज हो चुका है या अभी तक बात ही चल रही कि शायद डिस्प्यूट हो सकता है सर, प्लीज कॉन्सिलिएट कर दीजिए, डिस्प्यूट अराइज हो चुका है सर, कॉन्सिलिएट कर दीजिए। आर्बिट्रेशन में जाने के बाद पता चल रहा है कि नहीं कोई डिस्प्यूट ही नहीं है, Conciliation भी करा दिया आप लोगों ने। तो बहुत सारी मैकेनिज्म इन्वॉल्व होती है इसके अंदर। The arbitrated uh, arbitration does not merely assist in resolution of a dispute, he arbitrators you know adjudicate and actually resolve and award. बिल्कुल मैं वही बार बार कह रहा हूं कि यहां पर सॉल्यूशन निकलता है। आर्बिट्रेशन इज अ स्टेज जहां पे सॉल्यूशन निकलता है।
डिस्प्यूट अराइज हो चुका, कॉन्सिलिएट कर दिया, अब वहां पर क्या होगा, सॉल्यूशन निकलेगा। हो सकता है डिस्प्यूट अराइज ही ना हुआ हो आपके नजर में, Conciliation आपने बैठा भी दिया, बाद में वहां आर्बिट्रेशन कर कि नहीं सर ये तो कोई डिस्प्यूट ही नहीं है। तो आर्बिट्रेशन एक ऐसा स्टेज है जहां पे पता चल, ये भी पता चल सकता है कि यार कोई डिस्प्यूट ही नहीं था, बेवजह इतना परेशान हो गए, दो बच्चे आपस में बस मनमुटाव था दोनों के बीच में, उसको आपने डिस्प्यूट का नाम दे दिया। तो आर्बिट्रेटर स्टेज पे ना थोड़ा JUDICIARY ज़्यादा इन्वॉल्व होती है, Judicial माइंडसेट वाले लोग ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं, जैसे ग्राम पंचायत वाले लोग, बड़े बड़े जो उसमें जो जिनका JUDICIARY का माइंडसेट है। यूनिलैटरल टर्मिनेशन पॉसिबल नहीं है, हो भी सकता है, पॉसिबल नहीं है, हो भी सकता है। कैसे? अब बताओ, आर्बिट्रेशन में जाने के बाद पता चला डिस्प्यूट ही नहीं है, तो ऐसा थोड़ी कि जजमेंट पास ही कर दो कि नहीं तुम दोनों को अलग ही रहना पड़ेगा। अब बच्चे कह रहे कि नहीं सर हम रह लेंगे साथ में, क्या दिक्कत है। तो देयर इज अ चांस कि यूनिलैटरल टर्मिनेशन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो बहुत माइन्यूट डिफरेंसेस होते हैं ADR में। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है, उस माइन्यूट डिफरेंसेस को समझना, कहां पे कौन से स्टेज पे क्या चीज इंपॉर्टेंस रखती है। Arbitrator can arbitrate only if the parties expressly authorized him to so act or decide. बिल्कुल आप डिसीजन तो तभी सुना सकते हो ना जब सामने वाला कहेगा कि हम बिल्कुल सुनने के लिए तैयार हैं। And duly signed authentication by the arbitrator is not required. देखिए बात क्या है, ओवरऑल डिस्प्यूट, ओवरऑल प्रॉब्लम क्या था, ADR ओवरऑल क्या हुआ, प्रॉब्लम को समझना, उसका डिस्प्यूट अगर है तो कॉन्सिलिएट करिए और बाद में आर्बिट्रेशन में जाकर उसका अवार्ड दीजिए। पर इंपॉर्टेंट क्या है, उस अवार्ड को तभी एक्सेप्ट करोगे ना आप जब आप लोग रेडी हो। मीडिएटर तो बहुत ग्राउंड लेवल का स्टेज, स्टेज है, पर Conciliation उसके बाद में जहां पे आपको डिस्प्यूट लग रहा है कि दोनों बच्चों के बीच में डिस्प्यूट हो चुका है, पर आर्बिट्रेशन में जाने के बाद पता चल रहा है कि नहीं सर ये तो डिस्प्यूट था ही नहीं, it was just a simple quarrel, just a simple fight, छोटा मोटा झगड़ा हो जाता है ना, उसकी बात कर रहा हूं मैं। सो ये होता है ADR, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है ADR का। अभी मैं जब आपको पूरा डिटेल बताऊंगा आगे धीरे धीरे और भी समझ में आएगा, ठीक है। तो अभी मैं टैक्सेशन वगैरह भी बताऊंगा जल्दी आपको। सो प्लीज चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। मोर डिटेल डिस्कशन करेंगे पार्ट टू में। This is Samarth IAS judiciary signing off. ये सारे मेरे कॉन्टैक्ट हैं जहां से आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Thank you so very much, thank you.